आज की जनरेशन बहुत कंफ्यूज रहती है love marriage वालों के हाल देखकर कि love marriage करें या arrange marriage, क्योंकि शादी का फ़ैसला बहुत बड़ा फ़ैसला होता है, ख़ासतौर लड़कियों के लिए। कौन सी शादी टिकेगी ये कहना बहुत मुश्किल है। शादी के बाद कैसी ज़िंदगी होगी इसके बारे में भी कुछ नहीं कहा जा सकता। आजकल तो सबके ही लव अफेयर हैं। लड़की है तो उसका बॉयफ्रेंड है, लड़का है तो उसकी गर्लफ्रेंड है, जैसे एक स्टेटस सिंबल ही बन गया है। पहले हम love marriage की बात करते हैं। अगर आप किसी से प्यार करते हैं तो आप ज़रूर love marriage ही करना चाहोगे, पर पेरेंट्स शादी के ख़िलाफ़ हैं तो मैं कहूँगी आपको वहीं से समझ आना चाहिए कि शायद यह शादी करना सही नहीं होगा। समय लें, सोचें कि पेरेंट्स क्यों मना कर रहे हैं, तभी सही फैसला लें। दूसरा, अगर आपने पेरेंट्स से love marriage के लिए बात करी और आपके पेरेंट्स कहते हैं कि ठीक है, हम उनके घर जाकर मिलना चाहते हैं, और मिलकर आने के बाद वह कहते हैं कि इतना अच्छा रिश्ता तो हम भी नहीं ढूंढ सकते थे, तो यहाँ love marriage करना बिल्कुल सही है, क्योंकि आपको अपना आपका प्यार भी मिल जाएगा और पेरेंट्स को भी ये रिश्ता पसंद है, उनका साथ भी आपके साथ हमेशा रहेगा। Love marriage क्यों नहीं टिकती, इसका असली रीज़न यह है कि आप लोग चार पाँच साल रिलेशनशिप में रहने के बाद शादी का फ़ैसला लेते हैं। एक दूसरे के बारे में सब कुछ जानते हैं, कुछ नया नहीं होता, बस उस चेहरे से प्यार होता है, उसे पाने की धुन होती है। और सच तो यह है कि कोई भी अपना असली रूप शादी के बाद ही दिखाता है, चाहे आप हो चाहे आपका बॉयफ्रेंड हो। शादी के बाद ही असली चेहरा सामने आता है। शादी से पहले तो दोनों फॉर्मल बिहेव करते हैं, असली चेहरा आने के बाद लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं और फिर अलग होने का फैसला, क्योंकि पेशेंस तो किसी में है ही नहीं। होने को love marriage भी बहुत कामयाब होती है। अभी मैंने एक love marriage देखी, दोनों हस्बैंड वाइफ में बहुत प्यार है, क्योंकि लड़की बहुत समझदार है, अच्छी रिच फैमिली से है, लड़के से भी ज़्यादा कमाती है, ऑफिस से आकर घर का काम करती है, बहुत कम बोलती है और बहुत सुलझा हुआ बोलती है। दोनों एक दूसरे की डीपी फ़ोन पर लगाए रहते हैं। वो लड़का इस बात की बहुत रिस्पेक्ट करता है कि उसे अच्छी वाइफ मिली। तो कहने का मतलब है कि पार्टनर सही मिल जाए, यह बात ज़्यादा मायने रखती है, ना कि यह कि दोनों शादी में से कौन सी शादी सही है। मैं तो कहूँगी कि अगर love marriage के लिए पार्टनर भी तैयार है, लेकिन लड़का शादी से पहले शर्तें रखता है, तो अगर आप वह शर्तें पूरा कर सकती हैं या अगर लड़की शादी से पहले शर्तें रखती है और लड़का वह शर्तें पूरी कर सकता है तो ही love marriage करें, नहीं तो नहीं करें। बल्कि भगवान से शुक्र करें कि पार्टनर ने अपना असली चेहरा अभी ही दिखा दिया और अब आप सही फैसला ले सकते हैं। मैं तो कहूँगी कि अगर आप शर्तों के हिसाब से नहीं ज़िंदगी जीना चाहते उसके साथ, तो ऐसे इंसान के साथ ब्रेकअप कर लो। यह ब्रेकअप उस डिवोर्स से बहुत अच्छा है जो शादी के बाद होगा, क्योंकि शादी समाज के सामने होती है, सबको पता चलता है आपकी शादी हो गई, और कल जब आपका डिवोर्स होगा तो तब भी सबको पता चलता है कि आपका डिवोर्स हो गया है। दिल से नहीं दिमाग से काम करें। अगर आप ब्रेकअप कर लोगे तो आपका फैसला सही होगा कि कौन सी शादी करें। मैं तो कहती हूँ कि ज़रूरी नहीं है कि जिससे आप प्यार करते हो उसी से शादी करनी है। love marriage करने से पहले भी सौ बार सोचो, उसके बाद ही फैसला लो। मैं अभी एक लड़कों लड़के से बात करते हुए कहती हूँ कि ये आप एक लड़के हैं और आप जिस लड़की से प्यार करते हैं आपको वो बिल्कुल गलत लगती है, वो बहुत बदतमीज़, उसमें बहुत एटीट्यूड है, बहुत चिड़चिड़ी है, बहुत गुस्सा आता है, ठीक है। और अब आप उस लड़की से इसलिए शादी करना चाहते हैं क्योंकि आप उसे प्यार करने हैं, तो क्या ऐसी लड़की आपके घर में चल पाएगी? तो इसलिए कहती हूँ दिल से नहीं दिमाग से काम करो। सही इंसान arrange marriage में भी मिल सकता है और हो सकता है कि love marriage चक्कर में पड़कर आप गलत इंसान से शादी कर जाएं और बाद में पछताएं। अब arrange marriage की बात करते हैं। आपके पेरेंट्स ने आपके लिए बेस्ट ही सब कुछ चुना होगा क्योंकि वो आपसे भी ज़्यादा आपको जानते हैं। अगर आप arrange marriage करना चाहते हैं तो उनकी बात पर ध्यान दो, सोचो और फिर अपना फैसला सुनाओ। अगर आपकी सगाई हो जाती है तो arrange marriage में सगाई और शादी के बीच में जो समय मिलता है उससे आप पार्टनर से मिल सकते हैं, एक दूसरे की जान सकते हैं। arranged marriage में शादी के बाद प्यार होता है। शादी के बाद वाला यह प्यार बहुत लंबा चलता है। एक दूसरे की अच्छाई और बुराइयां धीरे धीरे पता चलती हैं तो एडजस्ट करना भी आ जाता है। मैं एक बात लड़कों से कहना चाहूँगी कि अगर आप arrange marriage करते हैं तो यह घर के लिए भी ज़्यादा अच्छा रहता है और आपके लिए भी ज़्यादा अच्छा रहता है, क्योंकि जो लड़की आती है ये आपकी बहुत रिस्पेक्ट करेगी, आपका कहना मानेगी, प्यार से शांति से रहेगी। क्योंकि arrange marriage में माँ बाप बेटी को समझा कर भेजते हैं कि अपने पति की, अपने ससुराल वालों की इज्जत करना, कोई शिकायत का मौका मत देना। arrange marriage में माँ बाप हमेशा आपके साथ, आपके हर सुख दुख में आपके साथ रहते हैं।
शादी के बाद arrange marriage में अगर कोई परेशानी आती है तो दोनों परिवार बैठकर उसका हल निकाल सकते हैं, लेकिन love marriage में माँ बाप आपका साथ कभी नहीं देंगे। वो बोलेंगे भाई शादी तूने की है, तू ही निभा। गारंटी तो किसी शादी की भी नहीं होती, दोनों शादी सही हैं अगर पार्टनर अच्छा मिल जाए तो। और अगर एक पार्टनर अच्छा है तो दूसरे को उसकी रिस्पेक्ट करनी चाहिए। ज़िंदगी बहुत प्यार से कट जाएगी और यही शादी सही है, चाहे वह कहीं भी हो, लव हो चाहे अरेंज हो, दोनों शादी सही हैं। अगर लड़का या लड़की में अच्छे संस्कार हों तो कोई भी शादी अच्छे से निभ जाती है। अगर मैं आपको अपनी लाइफ का एक्सपीरियंस बताऊं तो मैं कई बार आपके पेरेंट्स ने आपके लिए अपने से अमीर घर में आपके लिए शादी की बात कर रखी होती है और जब वो आपको बताते हैं तो आपका किसी से अफेयर होने की वजह से आप love marriage की जिद करके शादी करवा लेते हो और आपकी शादी गलत इंसान से हो जाती है और आप बहुत पछताते हैं। और कई बार यानी यह भी देखा है कि आपका कहीं भी अफेयर नहीं है और आपके घर में खुद चलकर बहुत बहुत बड़े घर का रिश्ता आ जाता है और आपको ज़िंदगी में राजयोग मिल जाता है। सच कहूँ तो जो किस्मत में होता है वही मिलता है। यह तो सब बहाने हैं कि love marriage की या arrange marriage की। और आखिर में कहूँगी कि कभी भी शादी पेरेंट्स के प्रेशर में आकर नहीं करना और ना ही प्यार में अंधे होकर करना। जब भी शादी का फैसला लें, सोचने का समय लें, तभी फैसला करें। यह इंडिया है, या शादी को ज़िंदगी का बहुत बड़ा फैसला माना गया है। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, सब्सक्राइब करना फ्री है। Thanks for watching.